भव्या जी,
एक सवाल लेंगे भव्या जी, भव्या जी बस एक सवाल, भव्या जी बस एक सवाल, भव्या जी बस एक सवाल।
भव्या जी, भव्या जी,
आप देख सकते हैं किस तरीके से।
दोस्तों नमस्कार, मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे हैं The Nation. महिला की ऐसी दबंगाई आपने पहले कभी देखी नहीं होगी जैसी दबंगाई इस समय नोएडा सेक्टर 126 जेपी सोसाइटी से आ रही है। मामला काफी हाई प्रोफाइल है। हाई प्रोफाइल इसलिए है क्योंकि कपड़े छोटे थे और शब्द भी ओछे थे। कपड़े छोटे थे और शब्द भी ओछे थे। इस बात को समझ लीजिए कि पैसा बहुत था पर मानसिकता भी छोटी थी। पैसा बहुत था, मानसिकता छोटी थी। पैसा काफी कमाया पर शायद संस्कार कमाना भूल गए। इसी दौर में आगे बढ़ चले हम लोग, जहां पर किस तरीके से समाज के अंदर किस परिपाटी को सेट कर रहे हैं वो देखिए। इस महिला की जुबानी जो लगातार धारा प्रवाह गालियां बके जा रही है, एक के बाद एक ताबड़तोड़ गालियां दे रही है और किस तरीके से गार्ड की कॉलर को पकड़ा जा रहा है, किस तरीके से गार्ड को घसीट रही है। गार्ड बेचारे दुम दबाकर इधर से उधर महिला से अपने आप को बचा रहे हैं। मानो ये मह-, ये देखने के बाद वीडियो हैरान में था कि ये महिला है या पुरुष है। जब पहली बार इस वीडियो पर मेरी नजर गई तो मुझे देखकर तो ये लगा कि कोई पुरुष है, जब तक पूरा सामने नहीं आया। और जिस तरीके की उसकी दहाड़ और गर्जना थी, मान के चलिए कि ऐसा लग रहा था कि भाजपा से स्मृति ईरानी एक बार फिर शायद महंगाई को लेकर गैस का सिलेंडर रखकर कहीं पहुंच गई हो। ऐसा ही मुझे वाक्य इसलिए लगा क्योंकि महंगाई वैसे ही बहुत तेज है और इस महंगाई का दर्द हो सकता है इस समय भाजपा को भी याद आ गया और हाई प्रोफाइल किसी महिला ने जो भाजपा से संबंधित हो उसने ऐसा कुछ कर दिखाया हो। इन सबको लेकर यहाँ पे जो टारगेट किया जा रहा है इस पूरे वीडियो में वो बिहारियों को किया जा रहा है। और बिहारियों को लेकर क्या टारगेट किया जा रहा है इस पे मैं सबसे पहले आपको आज तक के एंकर, आज तक मतलब कल तक पता नहीं पर आज तक टीवी है जो आज तक चैनल, उसके एंकर हैं शुभांकर मिश्रा, वो अपनी, आ, ट्विटर हैंडल से लिखते हैं, जितने बिहारी हैं वह डैश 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 समझ सकते हैं, बहन की गाली है यहाँ पे, इनको संभालो। मतलब सबसे पहले ये महिला कह रही है जितने बिहारी हैं ना, बहन की गाली देके पहले इनको संभालो। महिला होने का, आप शुभांकर मिश्रा लिख रहे हैं, महिला होने का फायदा उठाकर एक पूरे राज्य को टारगेट कर गाली देना, सिक्योरिटी गार्ड का कॉलर पकड़ धारा प्रवाह गाली देना, सभ्य समाज में ऐसे लोगों की कोई जगह नहीं होनी चाहिए, शर्मनाक।
हर किसी को भी लगेगा शर्मनाक, इवन हर उस व्यक्ति को जो एक सभ्य समाज की परिकल्पना करता है। इस महिला का नाम भाव्या रॉय है। ये भाव्या रॉय नाम की महिला अपनी गाड़ी से एंट्रेंस करती है जेपी सोसाइटी में, जिस पर गेट खुलने में थोड़ी सी देरी हो जाती है और थोड़ी सी देरी होने पर शराब में धुत ये महिला, शराब पिए हुए थी, नशा किए हुए थी और शराब में धुत ये महिला अचानक से आकर सिक्योरिटी गार्ड का कॉलर पकड़ लेती है और चिल्लाने लग जाती है, बहुत जोर जोर से चिल्लाती है। इसकी चिल्लाना सुनकर हमने कहा ना कि चार पांच बेचारे गार्ड इधर से उधर, इधर से उधर होते हैं, बीच में बीच बचाव करने का प्रयास करते हैं, पर जब उन्हें ऐसा लगता है कहीं ऐसा ना हो कि उनके ऊपर ये हावी हो जाए तो वो दूर हट जाते हैं। अब इसी क्रम में अगले ट्विटर को आ, अन, अन्नू खान है, ये लिख रहे हैं, हैशटैग नोएडा की हाई प्रोफाइल जेपी सोसाइटी में देखिए ये महिला होने का नाजायज फायदा इस वीडियो में आप खुद देखकर समझ जाओगे कि गेट खोलने में देरी की वजह से भड़क गई महिला और फिर गार्ड को दे रही है भद्दी भद्दी जाति सूचक गालियां। ऐसी महिलाओं पर सख्त कार्रवाई होना चाहिए। यहां पर ये सिक्योरिटी गार्ड भी ये कह रहा है कि बहुत हो गई नौकरी, हमारे भी बीवी बच्चे हैं, हम भी अपने परिवार को पालते हैं, हम अब बदतमीजी सहकर यहां नहीं रह सकते। वो भी अपना बेल्ट निकालकर, अपना पट्टा निकालकर देने को तैयार हो जाता है और कहता है कि आप ले लीजिए और हमें नहीं करना अब ये नौकरी। वहीं पर आ, अगली नरेंद्र नाथ मिश्रा हैं, ये लिखते हैं, अगर श्रीकांत त्यागी का मामला पावर ड्रिंक का था, पावर ड्रिंक मतलब सत्ता के नशे का, पावर ड्रिंक का था, तो ये मामला क्लास ड्रिंक का है। क्लास ड्रिंक मतलब जो स्टेटस होता है, मतलब अमीरी और गरीबी वाला, छोटे कपड़े और पूरे कपड़े वाला, या यूं कहें कि फटे कपड़े और एक मजबूर जिंदगी और एक सर्व सुविधा युक्त जिंदगी के बीच का, ये वो क्लास है। और हाँ, इन्हें ड्रंक का लगता है क्लास के नाम पर किसी को कुछ भी कह देना, ये क्लास के नाम पर। और हाँ, इनके लिए बिहारी शब्द भी उसी जलालत में आता है, दोनों मामलों में कोई खास फर्क नहीं है। बिहारी शब्द असल में बिहार में अभी सत्ता चली गई है भाजपा के हाथ से, और भाजपा के कई सारे नेता बौखलाए हैं, बिहारियों पे अपना गुस्सा फोड़ रहे हैं। इसको ऐसे भी निकालकर देखा जा रहा है कि हाल ही में नीतीश कुमार ने जिस तरीके से सत्ता परिवर्तन कर दिया और BJP को पटकनी दे दी है, उसके बाद से कई सारे भाजपा के नेता बौखलाए हैं। तो क्या कहीं कुछ इसके पीछे आगे तथ्य खुलेंगे। अभी भाव्या राय को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन आने वाले वक्त में पता चलेगा कि भाव्या रॉय का भाजपा से कोई ताल्लुक है या नहीं। असल में जब जब अश्लील शब्द आते हैं, हेट स्पीच आती है या कोई बुरा काम आता है, तो उसके पीछे भाजपा का नेता होना एक अब साधारण सी बात हो चली है। अगर ये महिला भाजपा से निकली तो इसमें अतिशयोक्ति मत कीजिएगा, क्योंकि असल में ऐसा होता है। अभी श्रीकांत त्यागी ने भी ऐसा ही एक हाई प्रोफाइल ड्रामा क्रिएट किया था और अब इस महिला ने हाई प्रोफाइल ड्रामा क्रिएट कर दिया है यहां पर। लेकिन गरीब की कुछ इज्जत है या नहीं, ये भाजपा वालों से जरूर आज पूछना चाहेंगे हम। और अभी हाल ही में कैलाश विजयवर्गीय ने भी एक बयान दिया था बिहार सरकार के खिलाफ महिला सम्मान को लेके, कहा था जैसे महिलाएं अपने बॉयफ्रेंड बदल देती हैं, ऐसे ही नीतीश जी सरकार बदल लेते हैं। मतलब नीतीश जी की तुलना उन महिलाओं से की थी जो अपना बॉयफ्रेंड बदलती हैं। मतलब कहीं ना कहीं जैसे याद कीजिए महाराष्ट्र के अंदर भी इसी तरीके से बिहारी और उत्तर प्रदेश यूपी के लोगों को, नॉर्थ इंडियन लोगों को टारगेट किया गया था। मतलब असल में बिहारियों को टारगेट किया गया था। और अभी भी जो बिहारी का बिहारी पूरे देशों में जाकर अपना श्रम करता है और श्रम के बलबूते पर अपनी जिंदगी बनाता है, आज उससे उसके श्रम को लज्जित होना पड़ रहा है। क्या वो एक अच्छी जिंदगी नहीं चाहता? तो मोदी जी का वो वाक्य याद आता है जब वो नीलामी कर रहे थे, 40 करोड़, 50 करोड़, 60 करोड़, 80 करोड़, एक, एक लाख करोड़ और सवा लाख करोड़ की घोषणा बिहारियों के लिए पैकेज की करके गए थे। असल में बिहारियों को पूछ लेना चाहिए उस पैकेज का क्या हुआ। और स्टार्टअप इंडिया के नाम पे 20 लाख करोड़ का पैकेज दे रहे थे कोरोना के पहले रेहली पटरी वालों को, उसका क्या हुआ? अगर ये सब मिल जाए तो किसी को गेट कीपर बनने की इच्छा ना जागे। लेकिन इस महिला का फ्रस्ट्रेशन किस कारण से था ये भी जरूर जानना होगा कि किस कारण ये बिहारियों को गाली दे रही थी। ये एक सवाल है, बिहारियों को क्यों गाली दे रही थी और इस तरीके का बर्ताव उसका क्यों हुआ? क्योंकि असल में इस पूरे शब्द के बीच में बिहारियों को संभालो, बिहारियों को संभालो, बिहारियों को संभालो, बिहार के पीछे ही क्यों पड़ी थी? क्या भाजपा से इस महिला का कोई ताल्लुक है? अगर है तो मैंने कहा थी अतिशयोक्ति नहीं होगी, बस पता करने की बात है। गिरफ्तार हो चुकी है, लेकिन आने वाले समय में देखते हैं ये महिला का केस आगे बढ़ेगा तो और क्या राज बेपर्दा होंगे। बने रहिए हमारे साथ। मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे थे the nation. धन्यवाद, जय हिंद।